बॉनिंग गाइस, तो हमारा जो ओला एलेक्टिक वीकल है, उसमें थ्री रिजन्डेटिव ड्राइविंग बोट्स मिलते हैं, एक होता है लो, डिफॉल्ट, हाई, तो हम देखने वाले हैं कि तीनों बोट्स में कितनी कितनी पावर है, वो जन्नेट होती है, तो चलिए वीड और यहां मैंने पावर सेट कर रखी है, तो आप मैं सब्सक्राइब किसी को नहीं पता है, यहां डिफरेंट पेरामीटर है, वो स्लेक कर सकते हैं, तो मैंने यहां पर पावर सेट कर रखी है, पावर चेक करने के लिए, ठीक है तो चलिए, वीकल में ड्राइव करता हूं, और मैंसे 50 तक लेके जाऊंगा देन मैं इसका जो रिजनेटिव रेकिंग चालू कर दोंगा 50 तक मैं पॉंच चुका हूं देखिए तू पॉंच री तक मैक्सम जो रिजनेटिव रेकिंग है वह हुई है देन अब मैं दूसरे मोड्स में चेक करता हूं एक एक करके कि मैंने पहले बताया था कि फिफ्टी तक जाऊंगा तो यहां मैं पहुंच आँ फिप्टी तक अब मैं रिजनेटिव रेकिंग चालू करता हूं तो 2.2 तक जो आवर है वह जनेट हुई है चली अब मैं फिर से इसकी जो रिजनेटिव ब्रेकिंग की सेटिंग है वह एक पर और चेंज करता हूं जो लो मोड है उसमें भी चला के देखता हूं तो अब मैंने यहां पर रिजनेटिव ब्रेकिंग में लो मोड लगा रखा है आप चलिए लगा के देखते हैं कि कितनी पावर है वह जन्नेट होती है वीकल में जो हम ब्रेकिंग करेंगे सो मैं 50 तक लेके जाओंगा इसे अग्यां अग्याँ जो यहां हम पॉंचे के 50 पर तूपॉंट टूपावर है वह जन्नेट हुई चाहे हम डिफॉल्ट मोड पे होँ चाहे हम लो मोड पे हो जाए हम थर्ड मोड पे हों जिसका नाम था एक्शली में नाम भूल गया हाई मोड पे हो ड सब में सेम मैक्सम पावर है 2.3 की जन्नेट होती है फाइनली तीनों मोड थे वह हमने चेक किये और हमने यह पाया कि तीनों मैं मैं मैक्सम 2.3 क्लोवाट की जो मैक्सम पावर है वही जन्नेट होती है चाहे वह कोई साभी मोड हो नॉर्मल हो हाई हो या डिफॉल्ट मोड हो